महान गायक मारी साथे बेठा छे जगचीत सिंग छे वडोद्रामा बेद इवस्ना कारेक्रम माटे आगया छे अन्य हाजे अत्यारे डॉक्टर भरत स्वामी नी ओफिस मा इमनों एक सुंदर इंट्रिव गोठवाया छे आपका स्वागत है सिंग साब हमारे कारेक्रम में अब बड़े संगीत के जो गनाता है हम आप से सिर्फ पहला ये सवाल जानना चाहते हैं ये संगीत में मजा क्या है क्यूं है ये संगीत में जो लुभावन पन जो है लोगों को क्यूं संगीत खीच ले ताइजर ये देवताओं का रचा हुआ आर्ट है संगीत जो है और ये शरीर की शांति के लिए है और आल्माइटी प्रभू को पहुँचने के लिए है इसमें रस ही रस है जैसे नौरस है ना हमारे तो ये जो कान का रस गायन का रस तो ये फूल अफ रस है तो जिस चीज में रस ही रस होंगे तो मन को अच्छा ही लगए होता संगीत में वो बात क्या है कर्षिश कहां से सुरू होती है इसमें वाइबरेशन है ना ये जो हम गाते हैं राग का कंबिरेशन है ये सुरू कंबिरेशन है इसमें एक सर्टन वाइबरेशन पैदा होते हैं जो आपके फिजिकल साउंड के त्रू जो है ना ओर्डिन्स को टच करते हैं तो बहुत आते हैं हाड को टच कर जाते हैं पहले वो तो कान में सुनेंगे तो भी हाड तक पहुजएगा वो प्रोसेस जो है वो थोड़ा आप समझाया हमारे दर्समों प्रोसेस तो ये साइंटिफिक जो है ये तो आलग तो साइंटिफिक वाली बात नहीं है जो ये अध्यात्मक की बात है करें है छोड़ा आप सुने का मालक करते हैं तो इसका एक अट्मोस्पिर बनेगा उसका एक माहल बने का वाईबरेशन बनेगा तो उसमें एक मेडिटेशन शुरू हो जाता है मुजिक जो है इस सौर्ट अध मासमेडिटेशन अगर आपका गानेवाला कसुर लग गया है, जम गया है तो वो जितना पांच जार आदमी बैटा है वो सारा मिस्मराइज हो जाता है वो मेडिटेट करता है एक तरह से तो जहां मेडिटेशन में जब आना ना ले लगता है तो there is no limit ऐसा लगता रहता है कि जगजित सिंग जी गाये जाए, गाये जाए, हम सुने जाए वो जो माहोल बनता है जो संगित की ये कमाल है तो ये तो अभी प्रेक्टिस, रियाज एक्स्पिरियेंस उससे होता है सब जगजित सिंग जी ये वैसे तो मैथमेटिक्स भी आप करके संगित गा सकते हैं लेकिन एक रस उसमें पैदा करना आवाज में वो रियाज के बाद शुरू होता है ये रियाज की क्या एहमियत है गायकी में बहुत गहमियत है, हर चीज में एहमियत है रियाज की तो, डॉक्टर अगर सीथा डिगरी लेके अपरिशन करेगा तो गड़बर हो जाएगी एक्सपिरिंस चाहिए ने कुछ वो रियाज चाहिए उसका जो नए गायक है उनके लिए आप रियाज के बारे में आप कैसे रियाज करते हैं सर जब आपने सुरुआ कि लिए गायक का ये होता है कि नए गायक को पहले संगीत सीखना चाहिए जब संगीत सीखेंगे तो उनको खुद मालूं पड़ेगा कि रियाज कैसे करना है वोईस कल्टर कैसे करना है तो इससे लॉंग प्रोसेस थोई टीप्स दे सके हैं एक दिन का नहीं एक दिन का ये वो नहीं काम जैसे एक सरगा हम लेते हैं उसको हम दो-दो मिने करते रहते हैं एक पल्टा लेते हैं उसको हम दो-दो मिने करते हैं शुरू शुरू में सिर्फ साई लगाते हैं तानपुराज परे तो ये जैसे पहलवान अपना शरीर बनाने के लिए exercise करता है overnight तो नहीं बनता न उसकों body तीन-चार साल में थोड़े muscle muscle दिखने शुरू हो जाएंगे वो ही काम संगीत का है करते रही है, practice करते रही है यू शुट बे उन दे राइट ट्रैक, ये important है गुरू का क्या महत्व है गुरू मक्हा को है ये जहां आप 莱इट ट्रैक पे मिले क्योंकि अगर गुरू आपका ठीक है वो आपको रइट ट्रैक पे डने गा कि नहीं ऐसे नहीं करो इसे करोगे तो खराब हो जाएगा इंयद रफी हो सकता न आपका फिजिकल एक्षुली कॉड्स तो ये मसल्स ही है ना अगर आप समझो स्टेन कर लिया तो आवाज बैट गई उसमें आप गाते रहिए तो आपकी वो डैमेज भी हो सकते हैं वोकल कॉड्ट तो गुरू तो यही बताएंगा जब एक करके इसको यह नरम है इसको ऐसे करना है इ गुरू है ना हमारे दो गुरू है जिन से आमने सीखा उसके बाद तो सारा संसारी गुरू है सब संसार से सीखते रहना चाहिए बच्चे से लेके बुड़े तक सीखते रही बस शीखते रही बस शीख सब यह गायकी के इतने सारे प्रकार है गजल गायकी में क्या परकार गजल जो है ना वो पोईटरी की चीज है, गायकी में ढाली गई है भी, 60-70 साल से, पहले गजल तो ये उर्दू पोईटरी का एक style है लिखने का, जिसमें certain discipline होते हैं, उसको गजल कहते हैं, तो उसको आप अपने हिसाब से गाई है, जैसे मरजी गाई है, शायर अपने हिसाब से गाते हैं, और हर गाने वाला हो, जैसे जैसे उसका experience है, knowledge है, music का, उस तरह उसको गाईगा हो, तो इसमें कोई hard and fast tool नहीं है, गजल का एक मज़ा ये है कि कम साजिंदे हैं, बहुत ज़्यादा साजिंदे नहीं लगते, आप कोई इतना सारा variation नहीं रखते, और फिर भी दोल रही है, और उपर से फिर उसकी rendition जो है, अगर अच्छा हो, melodious voice हो, तो वो सोने पर स्वागा हो जाता है, यह जो कम साजिंदे रखने, साजिंदे की थोड़ा मुत help लिए होना चाहिए, बागी आप ज़्यादा रख लीजिए, इसमें काई कि मैं बहुत सारे ज़्यादा रख देते, बादा ऐसे कोई वो hard and fast लोल नहीं है, कि कम साजिंदे होना चाहिए, यह ज़्यादा होना चाहिए, जैसे-जैस कि आपकी arrangement, जो music arrangement का knowledge है, वैसे-वैसे आप कर सकते हैं, वाइलन रखने आप, तो 20-25 वाइलन रखने पड़ते हैं, या वाइलन मात लिए निकाल देजिए, यह गजल में जो छूने वाली दिल को छू लेने वाली बात, सिंग साब कहा से लिया आते है, छू जाती है आपकी गजल, मैं तो अपना काम करता हूँ, बस अभी वो आपको छू जाती है, आप अकस्मित तो नहीं है, यह एक्सिदेंटल नहीं है, यह एक्सिदेंटल तो नहीं है, आपने, आपने कुछ, आप जब सब दरखते हो, आप जब यह करते हो, वह जाए ना है, प्रेक्टिस के साथ जो वोकल कॉट्स में, गुलाई, उसमें सही सुर में लगना हो जाए, कि स्वर को ईश्वर कहते हैं आबरे, अगर आपका स्वर जब आप परमात्मा के पास पहुंचने के कोशिश करते हैं तो उसमें अनन्दी अनन्द है, सुर की साथना है, सही सुर हो और मिठी आवाज हो, उपर से उसमें शब्द भी अच्छे हो, तो नथिंग लाइक है, यह हमारे धर्म में नाद ब्रह्म की बात कही है, नाद ब्र क्योंकि ओम जो है, वो फर्स्ट साउन है और इस हर्थ पे, धर्ती पे, आप कोशिश करते हैं कभी-कभी, नाद ब्रह्म काईकी में इसको बहुत बाखो भी लिया आते हैं, खरज का ग्यास जो है ना, वो उसको कहते हैं, तोड़ा नाद ब्रह्म सुनाने की आप कोशिश कर है हमारे दर्शकों को, तोड़ा सुनाने की इस, इस मुजिक के साथ बेजती है, जब आप बैठे हो अराम से नायद होगे, बैठे हो मुजिक के लिए, उस ही वक्त करी है, कोई खास उसका ये रहता है, ये भारत की जो गजल का दोर है, पचास साथ साल का, केसे केसे गुज शुरू शुरू में जब गजल साथ सो साल पुरा नहीं है, जो गजल लिखने की जो परता है, क्योंकि एरान से आई थी, और शुरू शुरू में जो भक्ती कल्ट, जो पैरलल था, सूफी संत है, वो पैरलल जैसे कबीर, को नाने, हरवदास, तो उसके पैरलल मीर तकी मीर, प्रदीर जे गालेब, हवाली दखनी, ये सब, तो उनकी राइटिंग में भी आप देखेंगे, ये जो फिलोसिफिकल चीजें आपको जादा मिलेगी, रादर देन रुमाटी, जो हमारी वेदो पुरानों में बात है, वो बात ही, वो ही गजल के, मीर की पोईटरी में, गा इंगार रस जाना मिलेगा, फिर उसके बाद इंडिपेंडनेंस ट्रगल शुरू ही, इंडिया की, उसमें आपको इनकलाब मिलेगा, वो शायर इंडिरेक्ली अगेस्ट इस्टेबलिश्मेंट लिखा उन्होंने, सर फरोशी की तमन्ना फिर हमारे दिल में है, फिर आजाद दोर है, आज का जो दोर है, अभी इसमें बहुत बड़ा कैन्वस जो है गजल का बहुत फैल गया है अभी, क्योंकि ए गजल के शेयर में हर तरह की जो समस्याएं हैं या प्राब्लम्स हैं या जो मसले हैं, वो लाए जाते हैं, ए गजल में आपको पुलिटिकल सटायर भी म होते हैं गजल में, तो वेरिएशन जाता होगा है, अब आज का जो दोर है, कल के दोर के लिए, आप क्या सोच रहें, कौन सा दोर अब गजल में आएगा, हाई टॉप इट है, या और भी उचाहिया आएगी, क्योंकि अभी जो गजल का दोर थोड़ा सा ठंड़ा हो रहा है क्योंकि वो जो पॉप मुजिक ज्यादा परमोट हो रहा है, तो घजल इतनी परमोट नहीं हो रही है, कि दो आटिस्ट है, जो गाते हैं बागी दूर सब फेड आउट हो रहे हैं, तो यह जब पॉप मुजिक से जब आदमी ठक जाएगे, जहा हमारा, क्योंकि हमारी एक ब सब्सक्राइब हो रहे हैं, तो फेर हम वह अची चीजों की बजनों की तरफ गजलों की तरफ इस तरफ आएगे, तो अगला दोर जो है गजल का, अच्छा है, यह तो 700 साल से चलती हारी चलते ही रहेगा, यह तो थोड़ा वाकी तो चेंज इस दिया है, भारत और पाकिस्त कोई मुजिक नहीं, तो सरफ इंडिया का मुजिक है, जो मुजिक आर्ट है, इट है उरेजिटेटिट फ्रम इंडिया, वल अवर दी वर्ड, देवताओं की रचना की वह है, मुसल्मान वो तो इमान में तो वो तो गाने बजाने को ठीक समझते हैं नहीं, तो उनका कहा से ह तो इमें हो जाए मुजिक, वो जो बंदिशे काते हैं वो ही हमारी बंदिशे है, जब से गई वानी सुधना ली नहीं यह जब वही चीज़ है, वही राग मालकों से है, वही राग बिजय बंती है, तो यहां का मुजिक है, उमम अपर दार्ट है। जो बेसिक संगीत है। म में कोई बड़ा परिवर्तन इतने पांच अजार साल में निया है सास्वत जेसा लग रहा है कि यही संगीत है क्यों पर्फेक्ट है जो बनाया गया है संगीत वो पर्फेक्ट है उसमें परिवर्तन आप लाएंगे तो आप यू भी कुछ संगीत कारों ने करते हैं नयरा बनाते हैं लेकिन वो नहीं उसका नहीं बनता है वाइबरेशन नहीं बनती है जैसे प्यानों का जो गंधार अलग है लेकिन जो आप गले में गंधार अलग है उसमें थोड़ा उत्रा हुआ होता है या कहीं चड़ा हुआ होता है तो सार जी बात ही है अभी कि दुन्या बर में हर एक संगीत का अपना एक्विविलेंट संगीत होता है सब जगा फोक संगीत का कहीं न कई फोक संगीत दिनता है ये गजल गायकी का कोई equivalent अमेरिका के पास दूसरे दुनिया के देशों के पास है या यही हमारी हमारी खुद की धरोगार है कहीं दूसरी जगा उसके equivalent मिलती है गजल का जो है न डिसिप्लिन है पोईट्री का, वो अगर तोड़ देते हैं तो गजल नहीं रहती है, तो दुनिया में कहीं मिलेगे, निसाल नहीं मुला ना गायकी में नहीं है गजल, गजल सिर्फ लिटन में है पहले थी, गायकी में तो अभी लाई गई है, पर उसकी एक्विविलेंट कोई बात दुनिया जैसे कबीर हैं, उनके भजन हैं, दोए हैं, वो तो पोईट्री की चीज़ है ना, जैसे तुल्सी के दोए हैं, अब उनको आप गाये, आपने अपने दुन मरा लीजिए, कुछ किस दुन मरा गाये, लेकिन है तो वो लिटरेचर है, इस तरहे गजल भी एक लिटरेचर है, ने, मेरा सवाल यह है, यह दुनिया के दूसरे देशों का जो अपना खुद का संगीत है, उसमें कहीं गजल के नदिक वाली कोई चीज़ है, इरान में है इरान में है, इज़र थोड़ा सा, अरभी कंट्रीस में है, बागी यह, उर्दू में लिखी जाती ने, इसलिए, त पूरा सब जगा है, मगर गजल का है, जो पेसिपिक है, तो उसके उपर, जो उनके मन में आएगा, कुछी से वो निकालेगे, तो अब एक बात खास पूशनी है, सिंग साब, कि गजल गायकी में है, जो गजल के गायक है, वो तो बड़े-बड़े मुकाम पे पहुंच जात है, जो गजल लिखने वालों के मुकाम कोई खास नहीं होते है, क्या बात होते हैं? इसलिए लिखने वाला भी गालों नहीं है? आप ने तो बहुत सारे गजल गारों की गजल गाये है, आपके चहीत ये गजल लिखने वाले को आना है? नहीं, ऐसे चहीते कोई पिन पॉइंट नहीं करते हैं, जो जो हमारे पास आते रहते हैं गजल लिखते हैं उनकी गाल लेते हैं, सब ही अच्छे लिखते हैं, कोई गजल तो सब ही अच्छी होती है. आज के छोड़ दो के जो पुराने है, जो गुजर चुके ज़र निकल गए अपनी जमाने से, उसके बारे में से किसी एक दो अच्छे गजल लिखने वालों के लिए आप पूछ गए हैं? दिकल गए जैसे जिगर मुरादाबादी, फिराग गुरकपुरी, वो बहुत अच्छे हैं और परानों में वर्जा गालिब हैं, दाग हैं, फैज अब फैज हैं. आप इतने बड़े मुकाम पे पहुँचके हैं, बड़ी मंजील आपने तई कर लिए, अब लोग कह रहे हैं कि आप ठहर गए हैं, थोड़ा बहाओ कम होगा ऐसा. अच्छा है ना, एक साथ साल की उमर के पाद ठहर जाना थाए है, उड़ते रहोगे तो कि इंगर जाओगे? थोड़ा ठहराओ की जो आपके चाहा को मैं, कसी इसी है, कि अभी अब कुछ थोड़ा कुछ, आपसे बहुत उमीद लगा के बैठे लोगे. क्या हमीद मैं, अभी नंगा नाचु में क्या करूं? गायकी मैं थोड़ा करूं? गायकी मैं तो कोशिच कर रहा हूँ, देले-देले तो Classical अभी मैंने Classical निकाला है. अभी तो मैं आपने जो question पूछा है, actually, for the sake of, you haven't studied my progress. अभी आपके बड़े मुकाम देए. ईचमाने लोग नाच पूछा है. अभी पंदरा साल पुराने रिकोर्ड सुनते रहते हैं. वो ज्यादा पसंद कर रहा है. हम भी हम भी आगे बढ़े आपको क्या मालूम कि लास्ट अल्बम मैंने क्या किया है तो सिख साब चाहते है के लोग भी थोड़ा आगे बढ़े अजय है तो सिख साब आपके बढ़े बढ़े आपके बेड़ गए आपके पोग्राम भी जब होते है आप खुद जानते हो कि वही बार बार आवा जाते है वही गाने बुराने गाने तो उनको वही सुनने क्या करोगे लोग थेर गए है अजय है जय हैं मैं झानले आपके बार आव खिर गए तो ए हमारे साथ ना मैं पुराबात बहते है और थे शीए बार आपके बेड़ा कि वही है तक जा नवी है ठाए है